Hello friends, welcome back to ENGINEERING KNOWLEDGE. Friends, आज हम देखेंगे T-S diagram in compressible flow. तो जो COMPRESSIBLE FLOW होता है उसमें जो T-S diagram है, T-S diagram में जो Volume और Pressure की कर्व्स होते हैं तो उसको हम लोग कैसे ड्रॉ करेंगे वो, वो आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, हमें पता है ds is equals to CV dt by T plus R dV by V। देखिए, ये जो इक्वेशन मैंने लिखा है, ये इसके बारे में, ये इक्वेशन कैसे आया है, हम लोग कैसे इसको प्रूफ कर सकते हैं, इसके बारे में मैंने एक वीडियो बनाया है, उसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूँ, आप जाके वो देख लीजिए, तो आपको कैसी इक्वेशन आ रहा है वो पूरा समझ आ जाएगा। ठीक है, तो देखिए ये जो इक्वेशन है, ये इक्वेशन हमारे पास ऑलरेडी है। तो इसमें अगर हम लोग मान ले कि जो Volume है उसको हम लोग मान लेते हैं कांस्टेंट, ठीक है, Volume मान रहे हैं कांस्टेंट, तो इसका मतलब क्या है, dV is equals to क्या हो जाएगा, जीरो। ठीक है, तो अगर V is equals to constant होता है, dV हो जाएगा जीरो। तो इस इक्वेशन में अगर dV का वैल्यू मैं पुट करता हूं तो क्या आ जाएगा, ds is equals to CV dt by T। कैसे dV को जीरो पुट करेंगे तो ये टोटल टर्म जो है वो जीरो हो जाएगा। उसके बाद क्या आ जाएगा, यहां से मैं लिख रहा हूं ds dt is equals to CV by T। यहां से क्या लिख सकते हैं हम लोग, यहां से लिख सकते हैं dt ds is equals to T by CV, जब क्या है हमारा Volume है कांस्टेंट। ठीक है, तो ये जो इक्वेशन आया है इससे हम लोगों को क्या क्या समझ आ रहा है। देखिए इसको मैं इक्वेशन वन लिख रहा हूं, इससे इस इक्वेशन से हमें क्या समझ आ रहा है। देखिए इस इक्वेशन से हमें समझ आ रहा है कि क्लियरली समझ रहे हैं कि जो T-S diagram होगा उसमें जो Volume कर्व होगा, Volume का जो कर्व होगा, मतलब जो कांस्टेंट Volume में जो dt ds का स्लोप होगा वो क्या होगा, वो होगा पॉजिटिव स्लोप। ठीक है, और यहाँ पे देखिए टेम्परेचर, टेम्परेचर जो है उसके साथ हमारा जो Volume कर्व होगा वो वेरी करेगा। लाइक जब टेम्परेचर कम होगा तब क्या हो जाएगा, जो कर्व आएगा वो शैलोअर हो जाएगा, और जब, जब हम लोग टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तब हमारा जो कर्व आएगा वो क्या हो जाएगा, स्टीपर हो जाएगा। ठीक है ना, हायर टेम्परेचर में। इस इक्वेशन से हमें पता चल रहा है। ठीक है, तो ये तो गया हमारा पहला इक्वेशन। अब देखिए हमें और एक इक्वेशन पता है जो कि है ds is equals to C P D T by T minus R D P by P. ये जो इक्वेशन है ये भी मैंने प्रूफ करके रखा है, आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिए लिंक, उसमें जो प्रूफ का वीडियो है उसमें आपको मिल जाएगा। वहां पे बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने समझा दिया है कि ये जो इक्वेशंस है वो कैसे आ रही है, ठीक है। तो हमारे पास ये इक्वेशन है अभी। तो अभी हम लोग मान लेते हैं यहाँ पे Pressure जो है उसको मान लेते हैं कांस्टेंट, ठीक है। Pressure को मान लेते हैं कांस्टेंट, इसका मतलब क्या है, डीपी हो जाएगा जीरो, ठीक है। इसका मतलब क्या आ जाएगा, जो डीएस है वो हो जाएगा सीपी डीटी बाई टी, ठीक है। यहां से अगर हम लोग डी टी डी एस निकाले तो क्या आ जाएगा, टी डिवाइडेड बाई सीपी, ठीक है, जबकि पी है कांस्टेंट, ठीक है। तो ये जो इक्वेशन आया है हमारे पास, इस इक्वेशन से हमें क्या पता चल रहा है, इसको मैं इक्वेशन नंबर टू लिख रहा हूं, ठीक है। इस इक्वेशन से हमें क्या पता चल रहा है कि देखिए T-S Diagram में जो Pressure कर्व होगा उसका जो स्लोप होगा वो क्या हो जाएगा, वो होगा पॉजिटिव, ठीक है। यहां से क्लियर दिख रहा है, देखिए T S D T D S जब Pressure है कांस्टेंट उसका स्लोप आ रहा है पॉजिटिव। और यहाँ पे भी सिमिलरली टेम्परेचर जब कम होगा तब क्या हो जाएगा, जो, जो हमारा कर्व होगा वो हो जाएगा शैलोअर, और जब टेम्परेचर इंक्रीज होगा तब क्या हो जाएगा, जो कर्व है वो स्ट्रिपर हो जाएगा, ठीक है। अभी हम लोग जब T-S Diagram में ड्रॉ करेंगे हमारा Volume और Pressure कर्व, तब आप लोगों को समझ आएगा कि कैसे ये हम लोग ड्रॉ कर रहे हैं, ठीक है। ये जो इक्वेशंस है वो हमें बहुत ही हेल्पफुल होगा, ठीक है। अब देखिए ये जो दो इक्वेशंस है, पहले इक्वेशन मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, पहला इक्वेशन था हमारा क्या, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ डी टी डी एस जब की था Volume कांस्टेंट वो था टी बाई सी वी, ये हमारा था पहला इक्वेशन, ठीक है। और ये था पहला इक्वेशन, ये है दूसरा इक्वेशन। अगर इन दो इक्वेशन को हम लोग कंपेयर करें तो इन दो इक्वेशन में किसका वैल्यू ग्रेटर है और किसका वैल्यू स्मॉलर है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो D T D S Volume constant है इसका वैल्यू ग्रेटर देन है डी टी डी एस जिसका Pressure कांस्टेंट है। कैसे, कैसे ये समझ आ रहा है हमें, देखिए सीवी का वैल्यू क्या होता है, सीपी से कम होता है। क्यों, देखिए हमें पता है कि CP minus CV equals to R होता है। इसका मतलब क्या है, देखिए सीपी से अगर सीवी को मैं माइनस करता हूं तो हमें पॉजिटिव वैल्यू मिल रहा है, इसका मतलब सीपी का वैल्यू सीवी से बड़ा है। तो अगर टेम्परेचर को सेम ही टेम्परेचर हम लोग मान ले तो उसको सीपी से अगर डिवाइड करेंगे तो ये वैल्यू क्या आ जाएगा, छोटा आएगा, क्योंकि सीपी का वैल्यू है बड़ा। और अगर सेम ही टेम्परेचर को सीवी से डिवाइड करते हैं जो कि है सीपी से छोटा सीवी का वैल्यू, तब ये जो वैल्यू आएगा ये क्या आ जाएगा, बड़ा। तो इसका मतलब क्या है, कौन सा स्लोप ग्रेटर देन है, ये जो स्लोप का वैल्यू आएगा ये ग्रेटर देन ये होगा, मतलब equation one greater than equation two होगा, ठीक है। इतना तक समझ आ गया। अभी देखते हैं ग्राफ में कैसे हम लोग ये जो दो इक्वेशन है इनके हेल्प से हम लोग ड्रॉ करेंगे Volume और Pressure कर्व।
तो देखिए, मैं यहाँ पे T S Diagram ड्रॉ कर रहा हूँ, जो COMPRESSIBLE FLOW का T-S Diagram होगा वो। तो देखिए, जो हमारा V है, मतलब जो हमारा Volume curve होगा वो मान लेते हैं वो कुछ ऐस, इस तरह होगा, ठीक है। मान लेते हैं कुछ इस तरह होगा हमारा Volume। अगर इस तरह मान ले तो हमारा जो Pressure curve होगा वो क्या हो जाएगा, Volume curve के ऊपर होगा कि नीचे होगा। देखिए, देखिए जो Pressure curve है वो इस तरह नीचे होगा। ये जो स्लोप है Volume का, ये Volume curve है, ये Pressure curve है। जो Pressure curve का स्लोप होगा वो Volume curve से नीचे होगा। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे देखा था कि जो स्लोप है Volume जब कांस्टेंट रहता है, जो स्लोप है वो ग्रेटर देन है जब Pressure कांस्टेंट रहता है उसके स्लोप से। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि जो Volume curve होगा उसका स्लोप जो Pressure curve होगा उसके स्लोप से ऊपर होगा, ठीक है। तो इस T-S Diagram से हम लोग, हम लोगों को पता चल रहा है कि जो Volume और Pressure curve है वो T-S Diagram में कैसे ड्रॉ होते हैं, और ये जो है, ये जो पूरा कंसेप्ट है ये COMPRESSIBLE FLOW के लिए है। तो फ्रेंड्स, जो Volume और Pressure curve है COMPRESSIBLE FLOW के लिए T-S Diagram में वो इतना तक ही था। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स। अगर आपको वीडियोस पसंद आ रही है तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा ENGENEERING KNOWLEDGE को। Thanks friends, Jai Hind.